Hey guys, welcome to Education key eighty six. Railway group D के सामान्य विज्ञान के अब तक के एक सौ तीस ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं प्रश्न हैं जो कि दिमाग में अच्छे से चिपका लो। जी हाँ, कहने का मतलब है कि ये प्रश्न जो हैं उन प्रश्नों से बिल्कुल अलग हैं जो रिपीटेड हो रहे हैं। उन प्रश्नों को भी इसमें शामिल किया गया है जो बार बार रिपीट हो रहे हैं। पर एक सौ तीस प्रश्न, अगर मैं सारे प्रश्नों को लेता, रिपीटेड प्रश्नों को भी, तो शायद दो सौ ढाई सौ से भी ज़्यादा प्रश्न इस वीडियो में आ सकते थे, पर रिपीटेड प्रश्नों को सिर्फ एक बार लिया गया है यहाँ पर। तो दोस्तों, जिस कैंडिडेट का अभी शिफ्ट्स में एग्जाम बचे हुए हैं वो कैंडिडेट प्लीज़ इस वीडियो को अच्छे से पूरी तरह देखें, हो सकता है कि यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में रिपीट हो सके। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहिएगा इस पूरे वीडियो में, और जो भी कैंडिडेट अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो प्लीज चैनल पर जाएं और इस सब्सक्राइब के रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ एक बेल का नोटिफिकेशन आएगा, उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये सिनारियो। दोस्तों, General Science ऑल शिफ्ट सत्रह सितंबर से लेकर अक्टूबर तक के ये सारे प्रश्न हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। ये रहे वो कुछ प्रश्न, ऐसी करके हम आप तक टोटल एक सौ तीस प्रश्नों को शामिल करेंगे, तो हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। The P H value of N A C L, तो देखो पी एच वैल्यू जो होता है N A C L का वो होता है सेवन, ध्यान रखिएगा। और इसका पी डी एफ जो है वो भी आपको मिल जाएगा Education key86 के टेलीग्राम चैनल पे, वहां ज्वाइन कीजिए, वहां पे आपको इसका पी डी एफ भी मिल जाएगा। चलिए, limonite is our ore of, ठीक है, limonite is ore for which element, तो आंसर है आयरन, यानी कि जो लौह अयस्क होते हैं उसके ओर होता है limonite. Which state is the biggest producer of clove in India, तो आंसर थे केरला। ये थोड़ा सा जनरल जीके का क्वेश्चन है, ये एक क्वेश्चन आ गया यहाँ पे। चलिए, in which period group element fifty seven fall in periodic table, तो आंसर है lanthanum is the chemical element with the symbol L A, atomic number है fifty seven, it is in the sixth period and it's in third group. दोस्तों पीरियोडिक टेबल के बारे में आप बहुत ही अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि पीरियोडिक टेबल एक ऐसा टॉपिक है जहां से प्रश्न बन रहे हैं एग्जाम में बहुत ही ज्यादा। ठीक है, तो उन सभी प्रश्नों में से एक प्रश्न यहां पे आया है कि in which period group element fifty seven, किस पीरियड में, किस आवर्त में ग्रुप एलिमेंट जो है सत्तावन है और पीरियोडिक टेबल क्या है इसका। तो lanthanum is the chemical element with the symbol of L A, जहां की देख रहे हैं आप यहाँ पे इसका सिंबल होता है लैंथेनम का L A, and the atomic number है इसका सत्तावन। तो बहुत ही अच्छी तरीके से इसको याद रखिएगा।
It is in the sixth period and the third group. क्या कह रहा है यहाँ पे कि ये जो लैंथनम है ये छठे पीरियड यानी कि आवर्त में है और थर्ड ग्रुप यानी कि तीसरे समूह में है। तो आपको पता है कि आवर्त सारणी है, ग्रुप और समूह का कलेक्शन है, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं। Rate of doing work is called, ये फिजिक्स साइंस से प्रश्न है, तो ये कहलाता है power. Which gas was spread during the Bhopal gas tragedy? Bhopal gas tragedy में कौन सा गैस पाया गया? तो मिथाइल आइसोनेट यानी जिसको कहते हैं M I C, okay, methyl isocyanate, okay, ये गैस पाया गया है भोपाल ट्रेजेडी में। बहुत ही खतरनाक ट्रेजेडी था ये। चलिए आगे पढ़ते हैं कि अम्लों का राजा किसे कहा जाता है? The king of acid कहा जाता है सल्फ्यूरिक एसिड को, जिसका फॉर्मूला पूछा गया था H two S O four होता है, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये प्रश्न। अच्छा, अगला सवाल है which is the lightest gas. बहुत ही जल्दी जल्दी फटाफट करेंगे, ज्यादा टाइम टेकन नहीं होगा ये वीडियो आप सभी के लिए। Which is the lightest gas, तो hydrogen is answer. What is the scientific name of the chloroform, तो आंसर है यहाँ पे ट्राइक्लोरोथेन, जी हाँ ट्राइक्लोरोमिथेन, ओके। नाम नोट कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हो सकता है कि आगे एग्जाम में बने आपके। What is the unit of pascal, what is the unit of pressure, माफ कीजिएगा, what is the unit of pressure, तो आंसर है यहाँ पे pascal, okay. What is the measure with the hydrometer, hydrometer किसमें माप, किसके लिए मापक होता है? तो ये होता है रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। Who has hot blood, गर्म खून किसमें पाया जाता है? तो ये मैमल्स और चिड़िया यानी कि बर्ड्स में पाए जाते हैं। मैमल्स में ह्यूमन भी आते हैं, ह्यूमन बीइंग भी आते हैं, तो ध्यान दीजिएगा बर्ड्स और मैमल्स में होते हैं hot blood, okay. What is the zygote developed, तो जाइगोट डेवलप होता है ब्लास्टर ब्लास्टोसाइट से, ओके, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। What is the what is bone to bone connectivity tissues, तो लिगामेंट is your answer, बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए आप सभी से बता देना चाहता हूं कि जितने भी General Science के अगर आपको क्लासेस देखनी है तो आप लोग सक्सेस की अट्ठानवे पर जाकर वहां पर General Science की क्लासेस भी देख सकते हैं, या फिर वो आप लाइफ साइंस की क्लासेस देख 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 सकते हैं, वहां प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप सभी चीजें वहां से निकाल के पढ़ सकते हैं। चलिए, और इसका पी डी एफ भी आपको success key ninety eight dot in पे भी मिलेगा और टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां भी आपको मिल सकता है।
Who discover blood group? किसने ब्लड ग्रुप का डिस्कवर किया है? कार्ल लैंडस्टीनर ने किया है। What is the cause of Ranikhet illness? Ranikhet illness किसके चलते होता है? तो ये चिड़ियों के चलते होता है, यानी कि birds is the answer. Which is the highest type of T B in India? तो ये लंग्स डिजीज जो होते हैं वो सबसे ज्यादा टीबी हाईएस्ट पाए जाते हैं। ओके, टीबी जो डिजीज होते हैं उसमें सबसे ज्यादा पाए जाते हैं लंग्स डिजीज में। Okay, what is the chemical name of N A C L? तो ये होता है सोडियम क्लोराइड। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये पूछा जा गया है कितनी बार, तो तीन बार ये प्रश्न रिपीटेड किया गया है। What is the Chile Salpeter formula? तो आंसर है N A N O three, यानी कि सोडियम नाइट्रेट को कहा जाता है Chile Salpeter formula. Okay, what is the reason of flexibility in trees? तो xylem and phloem is the answer. ठीक है, what is the reason of flexibility in trees? Trees में फ्लेक्सिबिलिटी किसके कारण पाई जाती है? तो जाइलम और फेनोम के चलते। मॉलिक्यूलर मास पूछा है यहाँ पर एच एन ओ थ्री का, तो ये होता है three point zero one gram per molecular. Okay, note कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन भी तीन बार से चार बार रिपीट हो चुका है एग्जाम में। चलिए अगला हमारा जो प्रश्न है, what is the number of sulphur sorry sulphur in periodic table? Sulphur का पीरियोडिक टेबल में क्या नंबर है? तो ये आंसर है बच्चे दो सौ सिक्सटीन। ठीक है, who is the joker of plant kingdom? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये अभी एक ही बार पूछा गया है पर रिपीट हो सकता है ये प्रश्न। तो mycoplasma is the answer. What is the ratio of hydrogen to oxygen in water? ये प्रश्न I think मुझे लगता है कि पांच से छह बार शिफ्ट्सों में पूछा गया है। तो ये होता है two is to one, H two O किया, ये जो रेशियो पूछा गया है एच टू ओ का, तो two is to one is the answer. Okay, what is the P H scale of wine? शराब का, अल्कोहल का एक्चुअली, ठीक है, तो पीएच वैल्यू पूछा गया था, तो थ्री से चार के बीच में होता है is the answer. ठीक है, चलिए अगला हम प्रश्न देखते हैं कि who is the invented television? तो आंसर था Philo Taylor Farnsworth. Okay, is the right answer. What is the P H value of blood? तो seven point three five is the answer. And the what is the power of house of body? तो सेल्स को कहते हैं power house of body. What is the strongest acid? तो H two S O four सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड यानी कि अम्ल होता है। ठीक है, what is the colour of haemoglobin? तो डार्क रेड यानी कि जो गाढ़ा लाल होता है उस कलर का हीमोग्लोबिन का कलर होता है। Which of the thirty one question है, which of the following solution is the most acidic? तो ये जितने भी हैं P H six, P H one, P H zero या पी एच फाइव, इनमें से सबसे ज्यादा एसिडिक कौन है? तो ये है P H zero. What is found in the acidic fruit? तो विटामिन सी पाए जाते हैं एसिडिक फ्रूट्स में, जैसे कि मौसमी हो गया, संतरा हो गया, नींबू हो गया। What is the unit of charge? तो ये कूलम्ब होता है। ये फिजिक्स का क्वेश्चन है और ये रिपीट है दो बार। नेक्स्ट है हमारा डायमेंशन ऑफ एक्सेलरेशन, तो ये होता है A is equal to L upon T square is the answer. चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि how the depth of sea is measured. तो ये किसने किया है? तो, तो फैटोमीटर के द्वारा इसे मेजर किया जाता है समुद्र की गहराई को। Which gas is used in the balloons to make them rise? उड़ने के लिए बैलून में कौन सा गैस डाला जाता है? तो helium. What is the reason of polio? तो ये होता है पोली वायरस के चलते। Okay, who invent the laser? The Theodore Harold Maiman. Okay, Theodore Harold Maiman is the answer. ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है how many valence electrons how many valence electrons exist in N two? तो आंसर है ten is the right answer. Ten valence electron होते हैं। What is the P H value of water? तो ये होता है सेवन। नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पूछा जाता है अक्सर। और longest nerves in human body पूछा है यहाँ पर, तो साइकेटिक। ओके, साइकेटिक जो होता है वो सबसे लंबा आ, हमारे ह्यूमन बॉडी में नर्व होता है। अगला प्रश्न है कि one micron is equal to six. ठीक है, वन इलेक्ट्रॉन इसका होता है सिक्स के बराबर, is the right answer, ये पूछा गया है। What is the formula of vitamin C? तो C six H eight O six, C six H eight O six is the formula of vitamin C. Who is the known as who is also known as law of inter inertia, माफ कीजिएगा, who is also known as law of inertia? तो Newton's first law is called law of inertia. Male hormone name पूछा है तो ये है टेस्टोस्टेरोन। जी हाँ, testosterone is the right answer. और ये प्रश्न सारे पूछे जा चुके हैं आपके एग्जाम में, तो ये प्रश्नों को जरूर देखकर जाइएगा क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन बहुत हो रहे हैं ग्रुप डी के एग्जाम में। Which metal is found in chlorophyll? तो magnesium. How how wind is measured? हवा को यानी कि जो वेग होता है उसको किसमें मापते हैं हवा को, ठीक है, तो ये है anemometers. Where is the Interpol headquarter? तो Lyon is answer.
Who invent the dynamitic dynamite, माफ कीजिएगा, Alfred Nobel is the invented dynamite. Okay, how bones are connected to each other? Ligament is the answer. Which one of the following is the smallest icon ion? Mg plus two, Na plus, Al plus three. तो Al plus three is the smallest ion. How many water molecules present in the copper sulphate? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न भी दो से तीन बार पूछा जा चुका है। तो how many water molecules present in copper sulphate, तो आंसर था यहां पर पांच। Which gland is called the master gland? तो it's a pituitary gland. जी हाँ, पिट्यूटरी ग्लैंड जो होता है वो मास्टर ग्लैंड होता है ह्यूमन बॉडी में। Which gland is called the master gland? Same question आ गया यहां पर। चलिए, which part of the ear is responsible for the vibration? Which part of ear responsible for the vibration? तो ईयर ड्रम और टाइम्पेनिक मेम्ब्रेन। जी हाँ, इसको नोट कर लीजिएगा, ईयर ड्रम और या फिर टाइम्पेनिक मेम्ब्रेन। एसआई यूनिट पूछा गया था एक्सेलरेशन का, तो M S is equal to one. S I unit of displacement, तो ये होता है मीटर। ये जो एक्सेलरेशन का होता है एम एस वन लिखा हुआ है, एम एस माइनस वन यानी कि मीटर पर सेकेंड। ओके, ध्यान दीजिएगा। और S I unit of displacement जो होता है वो मीटर होता है। Name of the hormone release from male testis, तो ये होता है टेस्टेरॉन। जी हाँ, भी आपको मैंने बताया ये प्रश्न को, तो बहुत ही महत्वपूर्ण सारे प्रश्न आए हुए हैं जो कि आप तक शेयर किया जा रहा है, और जो रिपीटेड प्रश्न है उसके बहुत ही कम लिया गया है, यानी कि ना के बराबर। Second law of Newton define of time and displacement के बारे में ज्यादातर उसमें चीजें बताई गई हैं। Number of oxygen present in sodium carbonate, तो आंसर है थ्री। यूनिट ऑफ वर्क होता है तो newton. Which metal can be cut by knife, तो सोडियम है जिसे हम सिर्फ चाकू के द्वारा काट सकते हैं, ऐसा एक मेटल है ये। अल्कलाइन फॉर्मूला पूछता है, तो ये देखिए ये जो प्रश्न है ये एक्चुअली मुझे लगता है कि छह से सात बार पूछा गया है अल्कलाइन और अल्काइन का, ठीक है। तो ये होता है C N H two N minus two. Work of xylem tissues, तो transportation of water is plant, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, work of xylem tissues transportation of water in plant, पौधों में पानी का ट्रांसप्लांट करना। ओके, How many water molecules present in the copper sulphate? तो आंसर है यहाँ पे five. Who invent the radar? तो Robert Watson invent the radar. ये सारे प्रश्न आए हुए हैं दोस्तों, इसको नोट करते रहिएगा और इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। फॉर्मूला फॉर the acceleration, तो a is equal to v minus u upon t, यानी कि दूरी बटे समय होता है एक्सेलरेशन। तो v minus you जो होता है आपका अपॉन t होता है, a is equal to. Okay, चलिए आगे देखते हैं। Chemical name of vitamin C, ascorbic acid is the answer. How many bones are present in the human brain? कितने होते हैं बोन्स? तो होते हैं आठ। Which of the following element have the lowest in electronegativity? Fluorine, chlorine, bromine और आयोडीन में। तो आयोडीन जो होता है वो सबसे लोवेस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, ध्यान दीजिएगा। Name the protein present in the eggs, तो आंसर है एल्ब्यूमिन। ठीक है, अंडे में पाए जाने वाला प्रोटीन होता है albumin. Okay, name the vitamin present in ripe mango, पके हुए आम में कौन सा विटामिन होता है? तो विटामिन ए पाया जाता है। Name the acid present in curd, तो लैक्टिक एसिड पाया जाता है। Tip of the pencil is made of, तो ग्रेफाइट का बना होता है pencil. Filament of bulb is made of, तो tungsten is the right answer. देखिए प्रश्न तीन से चार बार पूछा गया है। फॉर्मूला ऑफ एक्सेलरेशन पूछा गया है, देखिए फिर से रिपीट हो गया है, a is equal to v minus u by t. What time does the sun ray required to reach earth? Eight point three minute. Okay, सूर्य की प्रकाश की किरणें पृथ्वी पर कितने देर में आ जाती है? तो एट पॉइंट थ्री मिनट्स में। Chemical name of vitamin C is the answer of ascorbic acid. जी हाँ, ये दोबारा फिर से लिखा जा चुका है प्रश्न। तो how many bones are present in human brain? Eight is the answer. और नेम, I think मुझे लगता है कि नीचे आ गया था अभी, ठीक है, हाँ, name of the vitamin present in ripe mango, तो vitamin A. Filament of bulb is made of, तो tungsten. Name of the acid present in curd, lactic acid. Who invent the radar? तो Heinrich Hertz. Tip of pencil made of graphite. प्रश्न है एक horse power is equal to how much watt? तो सेवन फोर्टी सिक्स what होते हैं एक हॉर्स पावर में। Why is human blood red? Due to haems in haemoglobin. जी हाँ, हीमोग्लोबिन के चलते ब्लड जो होता है वो रेड होता है। और which vitamin is good for eyes? तो ये होता है vitamin A. What is the work of carburettor? It's regulates how much air can flow in petrol.
How many percentage of nitrogen in present in the atmosphere? ये क्वेश्चन पूछा गया है दो से तीन बार। नाइट्रोजन की जो मात्रा है वो एटमॉस्फेयर में कितनी होती है? तो ये होती है seventy eight percent. What is the real name of laughing gas? तो nitrous oxide is the answer. Which is the most light gas? तो हाइड्रोजन is answer, सबसे हल्का गैस होता है। Which is the longest organ in the human body? तो आंसर है स्किन। और what is the formula of heavy water? तो डी टू ओ। ये प्रश्न पूछा गया है आपसे एटलीस्ट पांच से छह बार डी टू ओ के बारे में। Which tissues is responsible for flexibility in plant? तो क्लोज क्लीन सॉरी क्लोरिन प्लाज्मा, ठीक है। Which process oxygen is related into air? Photosynthesis, सभी कोई जानते हैं फोटोसिंथेसिस के द्वारा पौधे जो है वो अपना भोजन भी तैयार करते हैं। Who invent the protein? तो chemist Gerard John Mulder is the answer. How win the measure? The anemometer is the answer. Frog belongs to which animal group? तो amphibian, amphibian is the answer. Frog जो मेंढक होते हैं वो किस एनिमल ग्रुप के होते हैं? तो amphibian. Who is the inventor of binocular? तो जेपी लिमायर। देखिए जितने भी वैज्ञानिक से रिलेटेड प्रश्न थे उसका भी एक वीडियो success key98 पे बना के डाला हुआ है, आप उसे जाकर जरूर देखिएगा प्लेलिस्ट में उसके। What type of the third three D glasses are used in movie theatre? Polarized is the answer. What is percentage nitrogen in urea? Forty seven percent is answer. Where A T P is produced? तो माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है A T P. Which non metal is lustrous in nature? इसका आंसर यहाँ पे नहीं है दोस्तों, माफ कीजिएगा इसके लिए। अगर आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं। पीएच वैल्यू ऑफ विनेगर, तो two point four is answer. One zero eight number जो प्रश्न है ये पीएच वैल्यू ऑफ एसिड पूछा गया था, तो ये है जीरो से लेकर चौदह तक, ठीक है। और the atomic number of chlorine, तो आंसर है दोस्तों seventeen. To which group do noble gases belong to? Neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। ये सारी जो गैसेज हैं ये नोबल गैसेज में गिनी जाती हैं। तो इससे रिलेटेड प्रश्न थे, तीन चार ऐसे प्रश्न थे आए हुए थे एग्जाम में, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है एग्जाम में आगे। What is the formula of alkene? देखिए पूछा गया है यहाँ पे C N H two N is the answer. And what is the formula of limestone? तो C A C O three. What is the normal temperature of human body? तो thirty seven degree. Actually normal degree thirty seven to forty होता है, उससे ऊपर जाएगा तो आपको बीमार घोषित कर दिया जाता है। ग्रुप सेवनटीन एलिमेंट जो है वो कौन कौन से हैं? तो फ्लोरीन, क्लोरीन, से रिलेटेड जितने भी थे वो ग्रुप सेवनटीन में आते हैं। तो ये ऑप्शन था वहाँ पे, इसलिए इसका आंसर था फ्लोरीन और क्लोरीन, ठीक है। In which vegetable have vitamin A, तो कैरोट, वहाँ पे ऑप्शन जो था कैरोट था। जैसे विटामिन ए जो है मैंगोज में भी पाया जाता है, ठीक है, और पपाया में भी पाया जाता है, तो ध्यान रखिएगा। S I unit of power, तो आंसर था watt. The largest organ in the human body skin. Valency of bromine, तो ये होता है minus one. S I unit of force जो होता है वो न्यूटन होता है। Molecular mass of calcium is forty. And the what is the value of room temperature, तो twenty to twenty five degree Celsius, Celsius में ही पूछा था answer. What is used in solar cell, तो आंसर है convert light sources. At the top of the periodic table is the angle, तो bond angle is the right answer. H two O का मॉलिक्यूलर मास पूछा था, तो ये होता है eighteen gram per molecule. Recurring decimal क्या होता है? Recurring decimal number is not equal to zero, ये होते हैं recurring number. Skin cells are made of, तो ये लेयर्स के बने होते हैं जिसे हम एपिडर्मिस कहते हैं। What is called the blood vessels carrying blood from the body and the blood, तो आंसर है transfer oxygen body to the lungs. Okay, चलिए, how much is the fluid in the periodic array, तो सिलेंड्रिकल शेप में होते हैं। केमिकल नेम पूछा है आपका वॉशिंग सोडा का, तो ये है N A two C O three. और what is the A G N O three, तो ये होता है सिल्वर नाइट्रेट। तो दोस्तों ये सारे प्रश्न जितने भी थे ये सभी के सभी आपके एग्जाम में पूछे गए थे। अगर आपको ये सारे प्रश्न अच्छे लगे हो तो अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये सारे प्रश्न उनके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं रिपीट करके। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Bye bye, take care. Channel को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Bye bye.